सभी जड़ी बूटियों के संयोग और विधि से बनाया गया शुद्ध Chyavanprash स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभकारी है। रात्रि के समय गर्म दूध के साथ प्रयोग करना श्रेष्ठ रहता है। Chyavanprash को बनाने के लिए आंवला एक मुख्य घटक है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो शरीर की रक्षा प्रणाली को मजबूत करता है। इसे पकाने के बाद भी विटामिन सी की मात्रा में कोई कमी नहीं आती है। इसमें लगभग 40 तरह की जड़ी बूटियों का प्रयोग किया जाता है, जिसमें नागकेसर, सफ़ेद मूसली, पीपली, शहद, तेज पत्ता, पाटला, अरणी, गंभारी, कमलगट्टा, बिल्व, नागमोथा, पुष्करमूल, केसर, दालचीनी, बेल, अग्निमंत, कश्मीरी श्योनक, श्योनक की छाल, गोक्षुर, सरिवन, बारी काटेरी, कंटकारी, काकडासिंगी, द्राक्ष, हरितकी, गुड़ुची, बाला, भूमियामलकी, बासा, जीवंती, कचूर, पुष्कर मूल, मुस्ता, मुदगपर्णी, माशापर्णी, शालपर्णी, पिथवन, पिपली, ककनासा, बाराही, विदारीकंद, पुनर्नवा, नीलकमल, अगुरु, चंदन, शतावर और असगंध आदि। आइए जानते हैं क्या है Chyavanprash. Chyavanprash जिसे च्यवनप्राशम, Chyavanprash के नाम से भी जाना जाता है। इसमें दो शब्द च्यवन और प्रशा शामिल हैं। च्यवन शब्द च्यवन ऋषि के नाम से लिया गया है और अपक्षयी परिवर्तन का भी प्रतीक है। प्रशा एक दवा या खाद्य पदार्थ को दर्शाता है जो उपभोग के लिए उपयुक्त है। दरअसल यह एक व्यापक चयापचय टॉनिक है जिसमें विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियां होती हैं और इसका उपयोग स्वास्थ्य को बढ़ावा देने और बीमारियों को रोकने के लिए किया जाता है। Chyavanprash एक प्राचीन भारतीय सूत्रीकरण, एक पॉली herbal जैम है जिसे एक पारंपरिक आयुर्वेदिक नुस्खे के अनुसार तैयार किया जाता है, जो कई जड़ी बूटियों जड़ी बूटियों के अर्क और संसाधित खनिजों से समृद्ध होता है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन पाएं, मेरा मोटिवेशन बढ़ाएं।